को आज के इस वीडियो में हम अंकर एनसी क्रेंगे और 12 तुछ बोungs का इंस्पार होने जा रहता है वह किसे राइज में क्रांश पार हो सकता है तो इसका हम एनस्स करेंगे तो इसके लिए हम आ चुक है Angel1 के Instructed Options पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर हमें Treadnought बटन पर क्लिक किया तो जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर Nifty का बैट रफाल चार्ट ओपन हो जाता है तो हमको Nifty का चार्ट हमको नहीं देखना है तो हमको Bank Nifty का इनलसेस करना है Option Chain का बटन देखने को मिलता है हम इसके उबर क्लिक कर देते हैं जैसे क्लिक करते है तो हमाँ पास Bank Nifty का Option Chain ओपन हो जाता है यहाँ पर हम Bank Nifty के Contract को एनलसेस करने की कोशिस करेंगे आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि यहाँ पर आपको दो साइड में जो आपको ब्लेक कलर की पट्टी हाइलाइक होती हुए नजर आती यह कहलाता है आपको Add the Money Contract मतलब कि यह बेंक निफ्टी का जो Contract है जो 99 साइड दोसों पर यहाँ पर बेंक निफ्टी कामकाच कर रहा है तो जो बेंक निफ्टी में अगर हम कॉल साइड में जाते हैं तो जैसे कि 99 साइड दोसों उपर साइड दोसों के जो कॉल साइड है यह कहलाते है इसके इंदमनी कॉंट्रेक्ट और अगर हम पुट साइड में जाते है तो put side में 49,100, 49,000 ये कहते लाते हैं इंदमनी contract बागी इसके नीचे के contract और जो उपर साइट के contract अगर हम call side में बात करते हैं 49,700, 49,600 तो ये auto opening contract कहलाते हैं और नीचे put option में 38,900, 38,800 के आगे की जित्ते भी contract निकलेंगी ये auto opening contract कहलाते हैं हम यहाँ पर analysis कर रहे हैं बेंक निफ्टी के option जैन का कि बेंक निफ्टी के 13 October को expiry कहा हो सकती है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इस तरह में 99,200 पर जो highest open interest build-up होता हुआ ये 12 lakh का highest open interest build-up होता हुआ नजगाता है इस तरह में support की बात करते हैं कि बेंक निफ्टी का highest support का label कहां बनता हुआ नजगाता है तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि यह highest open interest जो build-up हुआ है अगर हम नीचे साइड में बात करते हैं इसके down side में तो 38,800 पर हमको highest open interest जो 16 lakh का है और उतना ही highest open interest यहाँ पर 38,700 के strike price पर 16.3 lakh का हमको बनता हुआ नजगाता है कहने का meaning यह है कि bank nifty के contract जो expire होते हुए नजगाती है यह 38,800 से लेके 38,500 की range में हमको होते हुए contract expire होते हुए नजगाता है तो बेंक निफ्टी का जो कॉंट्रेक्ट है ये 3800 से लेके 99500 के आसपास कहीं पर हमको expert होता हूँ नज़र आएंगा तो दोस्तों उमीद करते हैं ये वीडियो जानकर ये आपको पसंद आईएंगी तो ऐसे ही profitable जानकर रही के लिए आप हमारे साथ बने रही है अगर आपने अभी तक के हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल नोटिफिकेशन को आउन कीजिए अगर आप हमारे एंगल बन के प्रेटफॉर्म से जुड़े हुए है तो आप follow button बे क्लिक कीजिए आपक नमस्कारण